Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 6.5 से क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे। Find the perimeter of a rectangle whose length is 40 centimetre and a diagonal is 41 centimetre. उस रेक्टेंगल का पेरीमीटर निकालिए जिसकी लेंथ 40 सेंटीमीटर है और उसका डायगोनल 41 सेंटीमीटर है। तो लेट सपोज ये एक रेक्टेंगल है ए बी सी डी, इसकी लेंथ दे रखी है, तो लेंथ यानी कि जो लंबा वाला पार्ट होता है उसे हम लेंथ बोलते हैं। तो ये लेंथ दे रखी है 40 सेंटीमीटर और इसका डायगोनल दे रखा है, तो डायगोनल मैं ए सी भी बना सकता हूं और बी डी भी बना सकता हूं, क्योंकि रेक्टेंगल के जो डायगोनल्स होते हैं वो दोनों के दोनों बराबर होते हैं। तो मैं ए सी को ज्वाइन करके एक डायगोनल बना लेता हूं और ए सी यानी कि ये जो डायगोनल है ये 41 सेंटीमीटर गिवन है। अब हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि इसका पेरीमीटर बताइए। अब रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर होता है वो होता है 2 in bracket length plus breadth, यानी लेंथ और ब्रेड्थ का सम और उसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। पेरीमीटर क्या होता है, इसकी सारी बाउंड्री तो होती है, तो इसमें दो लेंथ होती हैं, दो ब्रेड्थ होती हैं, तो लेंथ और ब्रेड्थ को एक बार प्लस करके 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब यहां पर लेंथ तो दे रखी है रेक्टेंगल की, लेकिन ये ब्रेड्थ नहीं दे रखी। ब्रेड्थ का मतलब है ये चौड़ाई नहीं दे रखी, तो ये चौड़ाई हमको पहले यहां पे निकालनी पड़ेगी और उसे निकालने के लिए हम यूज करेंगे इसमें पाइथागोरस थ्योरम को। यहां आप देखिए, जब मैंने एसी डायगोनल को ज्वाइन कर दिया तो ये रेक्टेंगल दो ट्रायंगल में डिवाइड हो गया, ए बी सी और ए डी सी। तो इस ए बी सी ट्रायंगल पे अगर फोकस करें तो यहां ये एंगल भी 90 डिग्री का होगा। क्यों? रेक्टेंगल के सारे एंगल्स 90 डिग्री होते हैं। बी सी 40 सेंटीमीटर दे रखा है और यहां पे ये जो ए सी है ये 90 के सामने वाली साइड हो गई है, यानी इस ट्रायंगल के अंदर ये सबसे बड़ी वाली साइड हो गई है। तो ए बी मैं निकाल सकता हूं पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके। बस ए बी मेरी निकल जाएगी, जो ए बी होगी वही ब्रेड्थ होगी, उसके बाद इसके अंदर वैल्यू पुट करते हैं हमारा आंसर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मुझे यहां पे ट्रायंगल ए बी सी लेना है। इन राइट ट्रायंगल, राइट लिखूंगा मैं क्योंकि ये राइट ट्रायंगल है। In right triangle A B C, इस ए बी सी ट्रायंगल, ट्रायंगल के अंदर बाय पाइथागोरस थ्योरम, इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगेगी। तो पाइथागोरस थ्योरम ये होती है किसी राइट ट्रायंगल के अंदर उसकी दो छोटी साइड्स जो होती है ना, उनके स्क्वायर का सम सबसे बड़ी वाली साइड के स्क्वायर के बराबर होता है, और सबसे बड़ी वो साइड होती है जो 90 के सामने होती है। तो यहां पे A B square plus B C square is equal to A C square होगा।
तो A B square plus B C square is equal to A C square. Value put करते हैं, ए बी तो हमें पता ही नहीं है तो A B as it is लिखा जाएगा, प्लस बी सी की जगह 40 लिख लेंगे तो 40 का स्क्वायर है, और ए सी ये डायगोनल है, ये 41 है। बस इसको सॉल्व करते करते हमें ए बी की वैल्यू पता चल जाएगी। अब यहाँ पे ए बी की वैल्यू मुझे चाहिए तो ए बी वाली जो टर्म है यानी ए बी जो स्क्वायर है इसे मैं अकेला छोड़ दूंगा यहाँ पे, और इस तरफ 41 का स्क्वायर अपनी तरफ रहेगा। ये प्लस का जो 40 स्क्वायर है ये जब इस तरफ जाएगा, ये मुझे ले जाना पड़ेगा इधर क्योंकि ए बी की वैल्यू चाहिए तो इसे अकेला करना पड़ेगा। जब इसे मैं मूव करूंगा तो ये इधर जाके माइनस हो जाएगा। सिंपल इक्वेशन का रूल होता है ये। अब सॉल्व कर लेते हैं तो ए बी का स्क्वायर हो जाएगा 41 का स्क्वायर यानी 41 मल्टीप्लाई 41 माइनस 40 का स्क्वायर यानी 40 मल्टीप्लाई 40। स्क्वायर का यही मतलब होता है कि इसी नंबर को इसी से मल्टीप्लाई करना है दो बार। 41 को 41 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 41 वन ज़ार फोर्टी वन हो गया, ये क्रॉस हो गया, फोर वन ज़ार फोर हो गया, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन हो गया, वन एट सिक्स वन। तो इसका आंसर आएगा one six eight one minus forty की 40 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये करना बड़ा आसान है। इसके पीछे जो जीरोज हैं उन्हें काउंट कर लीजिए, एक और दो, तो दो जीरो तो आंसर में पक्का पक्का आएंगे ही। अब नंबर फोर और फोर बचे, फोर फोर जार हो गया है सिक्सटीन। ये ए बी स्क्वायर की वैल्यू चल रही है। नेक्स्ट स्टेप में ए बी स्क्वायर अपनी जगह पे, इसमें से इसे माइनस करना है तो 1681 में से 1600 माइनस कर लेंगे तो वन में से कुछ नहीं गया वन, और यहाँ पे एट, सिक्स में से सिक्स जीरो, वन में से वन जीरो, यानी 81 आ गया। अब यहाँ पे आके जब आपका ये एक ही नंबर आ जाता है फाइनली लास्ट में, तो क्या करेंगे, ये जो लेफ्ट साइड है ए बी स्क्वायर, इसे हम दो बार लिख लेंगे, A B into A B. इसका मतलब यही तो है, ए बी स्क्वायर का मतलब है A B into A B. और ये जो नंबर 81 है इसके निकालेंगे हम प्राइम फैक्टर्स, तो इसके प्राइम फैक्टर्स निकाल लेते हैं। ये थ्री से डिवाइड होगा पूरा पूरा, थ्री का रूल लग रहा है इसके अंदर, थ्री से इसे डिवाइड करेंगे 27 आएगा, ये थ्री से जाएगा नाइन आएगा, ये थ्री से जाके थ्री आएगा और ये थ्री से जाके वन आएगा। तो three into three into three into three. ये किस लिए किया जाता है? ये इसलिए किया जाता है ताकि हम यहां से सिर्फ ए बी की वैल्यू निकाल सके। देखिए यहां ए बी दो बार लिखा हुआ है, अगर मैं यहां से सिर्फ ए बी एक ही बार लिखूं तो उसके हिसाब से फिर मुझे यहां भी दो का एक चीज निकालनी पड़ेगी। यहां ए बी का सेट है ना, मैंने एक ले लिया, यहां थ्री का सेट बन रहा है ये दो नंबरों का, तो इसमें से एक थ्री ले लेंगे। यहां पे थ्री का सेट बन रहा है दो नंबरों का, मल्टीप्लाई इसमें से एक ले लेंगे। तो ये तरीका होता है। अब ए बी की वैल्यू आ गई है यहां पे थ्री थ्री ज़ार नाइन, और ये है सेंटीमीटर।
तो ए बी की वैल्यू आ गई है 9 सेंटीमीटर। और ए बी क्या है, ये ए बी इसकी ब्रेड्थ ही तो है रेक्टेंगल की। बस अब हमें ब्रेड्थ भी मिल गई और लेंथ तो ऑलरेडी पहले से दे ही रखी थी। अब हम इसका पेरीमीटर निकाल देते हैं, पेरीमीटर यहाँ निकाल देते हैं। तो perimeter of rectangle, perimeter of rectangle, पहले तो फॉर्मूला ज़रूर लिखेंगे, 2 लेंथ प्लस ब्रेड्थ। 2 का 2, लेंथ हमें दे रखी थी 40 और ब्रेड्थ हमने निकाली है, ये ब्रेड्थ ही तो है 9 सेंटीमीटर। 2 का 2, ये दोनों मिलके 49 हो गया। 49 को 2 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 49 2, 9 टू ज़ार एटीन का 8 और ये 1, 4 टू ज़ार एट और एक 9, ये आ गया है 98 सेंटीमीटर में क्वेश्चन है तो ये सेंटीमीटर। तो इस रेक्टेंगल की पहले आपको ब्रेड्थ निकालनी है पाइथागोरस थ्योरम लगा के और फिर फॉर्मूला लगा के पेरीमीटर का पेरीमीटर निकल जाएगा। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।